आधित्य ट्राइट तु शो इस इमेज इन फ्रॉंट आप काश्वी आज विपोर यहाद बूड फ्रेंड बाद में अधित्य केता है अपने आप से की यह सब वह इसलिए कर रहा है क्योंकि यही वह चाहता है कि जब आधित्य आरजू की जान लेगा तब काश्वी ही आगया कि आधित्य की साइड लेगी वही यह प्रूव करेगी न क्या अधित्य आरजू की जान नहीं ले सकता इन डादित्य की फिलिंग्स चानकर भी आधित्य को बहुत अच्छा दोस्त इकेती है काश्वी मनी मन में चाहता है कि आरजुन उसे पहले रंग लगा इसलिए अर्जून को रंग लगाने नहीं देती क्योंकि काश्वी आर्जून के सामने प्रिटेंट करती है कि पहने तो रंग अटित्यगी उसे लगाएगा पर भांग पिने के बाद अर्जून काश्वी की ना सुनकर रंग लेकर काश्वी के पीछे बागने लगता इसलिए माइमा के केने पर खिर से वो अरजुन को फशानने का प्लैन कर लेती कि जिसमें मैमा खंडाय में भांग मिला देई और मार्च में प्रेगननट हो जाएगी माइमा को इस प्लैन को सुनकर पताचलता है कि यही माइमा इस प्लैन को अंजाम दे देती है और अधित्य ट्राइज टू टेक आर्जू स्लाइप बाइस लाइप बाते शुन लेता है कि काश्वी ने आर्जू की जूतों में वह बिच्चू देख लिया था काश्वी आर्जू को कन्मिन्स करती है कि वह करोन को डूंडने गई थी तब उसने जूतों में बिच्चू देख लिया था अर्जू की है जिसके वज़या से अधित्य बहुत गुसा हो जाता है क्योंकि होली में अधित्य और माइमा होली नहीं केल पाए और इसलिए माइमा और अधित्य दोनों अर्जून और काश्वी को अलग्त करने का अखुल पूरूब प्लैन बना लेते अब तो बस देखना तो यह होगा कि क्या इस बार काश्वी और अर्जून माइमा की प्रेग्नेंसी देखकर जान पाएंगे कि पहले भी माइमा ने अर्जून को पसाया था क्या होगा काश्वी का रियाक्शन यह जान कर जब माइमा यह सब ड्रामा करेगी क्या कभी आर्जून जान भी पाएगा कि क्या सचे क्या अधित्य माइमा के प्लैन में साथ देगा देखे सेरील में सिर्फ टार प्लस पर क्या हुआ है